सो हाँ मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सभी लोग? दोस्तों, अक्सर आपके मोबाइलों में अलग अलग टाइप की आपको प्रॉब्लम दिखती होगी। जब आप चार्जर लगाते होंगे तो आपको बैटरी के एरर आते होंगे, चार्जिंग के एरर आते होंगे, आप कभी भी उन एरर को समझ नहीं पाते होंगे। अगर आपको वो एरर समझने हैं कि आपके ओप्पो, वीवो, शाओमी या किसी भी मॉडल में या कीपैड मॉडल मॉडल से लेके एक स्मार्ट एंड्रॉयड मोबाइल में, अगर आपको ये फ़ोनों के अगर आपको चार्जिंग के एरर्स या किसी भी बैटरी से एरर या टेम्परेचर के एरर समझ में नहीं आते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपको मेरी एक वीडियो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो मैंने इससे पहले डाली है कि कैसे एरर को सलूशन, कैसे एरर को फाइंड आउट करें, क्योंकि अगर आप एरर को फाइंड आउट नहीं करेंगे तो आप कहीं पे भी काम करेंगे। आप मेरी एक और वीडियो को देख सकते हैं जहां मैंने ओप्पो ए पंद्रह पे काम किया और मैंने बताया कि किस तरह से टेक्नीशियंस ने बैटरी के बी एस आई पर इतने सारे जंपर मार दिए, तब कि जबकि बैटरी का बी एस आई बिल्कुल ओके था। उसके बाद भी वो जंपर मारता गया और उसके बाद उन्हें यूट्यूब से देख देख के कहाँ वहाँ वहाँ सब जगह जंपर मारे, जो सारी लाइन पहले से ही ओके थी। सो ये आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका फॉल्ट ये आखिर आता किससे है। आइए आज बात करते हैं बैट आईडी की लाइन से और कुछ बात करते हैं कि ये क्या रीज़न हो सकता है, आप क्या क्या चेक कर सकते हैं। मान लीजिए इनकेस आपको कुछ इस तरह का फॉल्ट आता है, माइनस टू परसेंट आप देख रहे हैं। सो आप देखिए यहाँ पर माइनस टू परसेंट आप नोटिस करो, यहाँ पर माइनस टू परसेंट और ये मोबाइल फ़ोन में बंद कर आ रहा है। चार्जिंग का आप देखो कि इंडिकेशन चल रहा है, फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा है। और यहाँ पर अगर माइनस टू परसेंट या जितना भी माइनस प्लस कोई भी अगर आपको ऐसा एरर मिलता है जिसमें आपको लगता है कि आपके बैटरी आपको स्टेटस सही से नहीं बता रही है, तो ये जो फॉल्ट है बैटरी स्टेटस इंडिकेटर मतलब बी एस आई का है। बी एस आई जिसको हम अगर स्कीमेटिक की बात करेंगे तो इसको हम बैट आईडी, बैट मतलब बैटरी और आईडी मतलब आइडेंटिफिकेशन की लाइन कहते हैं, जिसको ऑक्सिलरी आईडी भी कहा जाता है। ऑक्सिलरी आईडी की अगर हम बात करें दोस्तों, तो इस लाइन पर जो भी कंपोनेंट होते हैं हमें हर वो कंपोनेंट को चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और हमें उसकी लाइनों का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप सिर्फ एक जंपर ये सोचिए कि आप मार के फ़ोन को बना लें या किसी एक कंपोनेंट को हटा के बना लें तो भी आपका काम एक फ़ोन में तो हो जाएगा, पर हो सकता है अगले किसी फ़ोन में ना हो, क्योंकि आपको उस फ़ोन का स्कीमेटिक नहीं है और आप बोर्नियो के Hardware सॉल्यूशन पर टिके हुए हैं, जिस पर मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ कि कितने सारे गलत और गलतियाँ उस बोर्नियो ने अपने स्कीमेटिक में की हैं, ताकि आप उन गलतियों को बच सकें और वो वीडियो देखकर बोर्नियो वाले भी अपनी उन गलतियों को सुधार सकें। दोस्तों मेरा उद्देश्य किसी की भी भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है, मैं किसी को भी गलत नहीं बोल रहा हूं, बस मैं ये कह रहा हूं कि गलतियां सुधार सकते हो तो सुधारिए और आगे बढ़िए और अपने काम को इम्प्रूवमेंट लाइए। अपने काम का इम्प्रूवमेंट कैसे ला सकते हैं आप सीख कर, जैसे कि मैंने हर वीडियो में कहता हूँ, इस वीडियो में भी कह रहा हूँ, आपको Asia Telecom आने की ज़रूरत नहीं है, आप किसी भी जगह जाइए पर प्रॉपर ट्रेनिंग लेके जाइए। दोस्तों बिजनेस का पहला, आप अगर बड़े-बड़े आप मोटिवेटर को सुनते हैं, आप किसी के भी इंटरप्रेन्योर की बात करते हैं, आप एक बिजनेस डेवलपमेंट की बात करते हैं और आप एक ऐसा काम कर रहे हैं जिसकी आपने प्रॉपर ट्रेनिंग ही नहीं ली है, सो आप मुझे बताइए कि आप अपने काम से खुद सेटिस्फाई नहीं होंगे। अनसेटिस्फाई की ज़िंदगी जीने से अच्छा है कि प्रॉपर ट्रेनिंग लेकर आप उस काम को पूरा करें और एक बड़ी टीम के साथ जुड़कर और आगे भविष्य के अपडेट लेते रहें। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में माइनस टू परसेंट करके कुछ बैटरी के एरर आते हैं तो एक केस स्टडी में आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। तो इस कंडीशन में क्या करें, तो दोस्तों माइनस टू परसेंट बैटरी पे आपको अपना बैट आईडी की लाइन का जीआर चेक करना पड़ता है। जीआर मतलब ग्राउंड रेजिस्टेंस, जो हम एक वीडियो बनाने वाले हैं कि जीआर क्या होता है, जीआर कैसे कहते हैं और जीआर कैसे निकाला जाता है। इस पर एक बहुत अच्छा टॉपिक आने वाला है जिसको आपको बहुत जल्दी वॉच कीजिएगा। नोटिस करो दोस्तों, इस यहाँ पर आप देखिए कि एक लाइन को इंडिकेट किया हुआ है। तो ये लाइन जो इंडिकेट है ये बैट आईडी की लाइन पर इंडिकेट है। यहाँ पर आईडी मतलब होता है आइडेंटिफिकेशन। इस लाइन पर आपको, इस लाइन पर एक डायोड जो कि एक एफबी मतलब एक यहाँ पर अगर हम बात करें यूनिडायरेक्शनल टीवीएस ट्रांजिएंट, जिसको हम ट्रांजिएंट वोल्टेज सप्रेसर कहते हैं। सो बेसिकली अगर हम बात करें एक टीवीएस डायोड यूनिडायरेक्शनल यूज़ किया गया है और अगर इस डायोड की बात करेंगे जिसको एफवी से डाला गया है। सो, दोस्तों अगर कभी भी अगर कभी भी अगर आप बैटरी कनेक्टर पर ध्यान देते हैं तो यहाँ पर आपको जीआर चेक करना है आईडी की लाइन पर, और इस आईडी की लाइन पर जो जीआर मिलना चाहिए वो आपको मिलना चाहिए 250 से लेकर आपको मिलना चाहिए 2K के बीच में। अब आपका मल्टीमीटर, आप सोचेंगे कि क्या दो के देता है कि नहीं देता है। दोस्तों इस मल्टीमीटर की अगर आप बात करेंगे तो आपको आप कोई भी मोबाइल फ़ोन नहीं बना सकते हैं। इस मल्टीमीटर से आप बेसिक काम कर सकते हैं, आप इस मल्टीमीटर से आधुनिक काम नहीं कर सकते हैं। आपको अपना मल्टीमीटर बदलना पड़ेगा, जैसे कि समय बदल रहा है और आप जैसे अपने मोबाइल को बदल चुके हैं। मैं भी ये जानता हूँ, आप भी ये जानते हैं कि आप जिस मोबाइल में मेरा ये वीडियो और मुझे देख रहे हैं वो मोबाइल भी एक अपडेटेड है, वो मोबाइल भी पुराने ज़माने का नहीं है। तो अपने आप अपने टूल्स को क्यों नहीं बदल रहे हैं? उसका रीज़न ये है कि आपको नॉलेज ही नहीं है कि नए टूल को चलाना क्यों है। और जब इस पुराने टूल से मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ, आपको नॉलेज ही नहीं है कि नए नए टूल से क्या किया जा सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको महंगे टूल खरीदने हैं, दस हज़ार का मल्टीमीटर लेना है, पर एटलीस्ट इतने का एक मल्टीमीटर जरूर ले सकते हैं जिससे हम सही जीआर, सही जानकारी निकाल सकें। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आईडी की लाइन पे जीआर निकालना है और जीआर इसके ऊपर भी आता है और बेसिकली इसकी लाइन पर सीरीज़ में हाई वैल्यू रजिस्टर टेन के तक के लगे होते हैं जो कि वीवो में देखे गए हैं। बट अगर मैं बात करूँ जब भी, भी अगर इसका जीआर फ्लक्चुएट करे, जिसको हम बोले अप डाउन, अगर जीआर अप डाउन कर रहा है या ये बराबर बात करें लीकेज हो रहा है, रनिंग हो रहा है, सो इसके लाइन पर लगे हुए एक एक कंपोनेंट को आपको निकालना है और ये सबसे पहले आपको डायोड को निकालना है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा लीकेज होने वाला कंपोनेंट होता है। आप अगर अपने डायोड को निकालते हैं उसके बाद फिर आप अपना जीआर चेक करते हैं, अगर आपका जीआर स्टेबल हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि आपने अपने लीकेज को बाहर फेंक दिया है। अब डायोड की टेस्टिंग क्या है इस पर आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इस पर एक वीडियो जरूर बना दूंगा जिसको आपको वीडियो मिल जाएगा और आप लोगों के लिए एक बेस्ट आप लोग को काम हो जाएगा। अगर मैं बात करूं इसके बाद की ये जो डायोड है इसको स्कीमेटिक में अगर आप नोटिस करो, अगर आप इसको स्कीमेटिक में देखते हो तो यहाँ पर ये बैटरी कनेक्टर के पास एक एफ के नाम से यहाँ पर पैरेलल यहाँ पर दिया हुआ है दो पैड के साथ में, जो कि एक वोल्टेज जो ओ सी पी जिसको ओवर करंट प्रोटेक्शन का काम कर रहा है, अतिरिक्त करंट को बाहर भेजना। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इस डायोड, आप देखिए तो ये डायोड यहाँ पर ये दिया हुआ है। सो ये डायोड आपको देखिए दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूँ, अगर आपके पास कभी भी बैटरी से एरर आए तो आप अपने बैटरी में सबसे पहले आप अपनी आईडी की लाइन, अब ये आईडी की लाइन आपकी कहीं भी जा रही होगी, सो इस लाइन को यहाँ या यहाँ कहीं पर भी, तो इस लाइन को आपको चेक करना है और इस लाइन पे आपको जीआर निकालना है। और जीआर दोस्तों ऑलवेज हमेशा स्टेबल होने चाहिए मल्टीमीटर के, अगर हम चेक करें तो। अगर ये आपके अप डाउन हो रहे हैं तो इसका मतलब आपके सेट में लीकेज है और उस लाइन पर आपको एक एक कॉम्पोनेंट निकलना है। तो सबसे पहला कॉम्पोनेंट निकलता है ये ए टी वी यूनिडायरेक्शनल डायोड, तो ये डायोड को भी आपको निकालना है। तो जैसे ही आप ये डायोड अगर आप निकालते हो और अगर आपका जो ये देखिए, अगर आप ये डायोड को निकाल देते हो, जैसे कि आप देखें कि यहाँ पर ये डायोड को निकाल दिया गया है और अगर ये आपके जीआर स्टेबल हो जाते हैं सो आपका जो काम है वो डन हो जाएगा और आपका जो परसेंटेज है वो वापस आ जाएगा। पर दोस्तों अगर उस डायोड से काम नहीं हुआ है तो उसके बाद जो हाई वैल्यू रजिस्टर लगा हुआ है हंड्रेड के का, सो हो सकता है कि वो रजिस्टर अपनी वैल्यू खो दिया है पानी जाने की वजह से। सो या आप उस रजिस्टर को भी चेंज करके वापस उसमें एक हंड्रेड के का रजिस्टर लगा सकते हैं, वहाँ पे एनटीसी लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो एक नॉर्मल रजिस्टर है। अगर उसके बाद भी अगर आपके पास काम नहीं हो रुक रहा है, अगर वो वापस ही एरर आ जा रहा है, तो इसका मतलब इस लाइन के जुड़ी हुई जो भी आपकी कंट्रोलर आईसी है, जिसको हम ऑक्सिलरी आईडी कंट्रोलर कहते हैं, वो आई आईसी पर आपको काम करना पड़ेगा। उस आईसी को निकाल कर रिवॉल्व करने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो एक लीकेज की कंडीशन बनाता है और लीकेज की कंडीशन में आपको आईसी रिवॉल्व करने का कोई मैटर नहीं है, क्योंकि जब भी आप आईसी को रिवॉल्व करके वापस लगाएंगे तो आप वापस यही पाएंगे कि वो एरर आपको मिल गया है। तो आपको वो आईसी को रिप्लेस करना होगा और उसी के बाद आप जब आईसी रिप्लेस करेंगे तो आपका काम 100% हो जाएगा। सो दोस्तों ये वीडियो एक छोटा सा टॉपिक पर था और एक छोटे से नॉलेज, तो दोस्तों ये वीडियो एक छोटे से टॉपिक पर था पर नॉलेज बहुत बड़ी थी। आपको ये नॉलेज कैसे लेके मुझे बताएगा जरूर, और बताए तो इस कमेंट पर करके, और वीडियो को सब्सक्राइब कर लो और चैनल को, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, क्योंकि आने वाले समय में बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाले हैं। और दोस्तों अगर Asia Telecom में मुझसे पढ़ना है, Asia Telecom में, सो मेरे पास आ सकते हो, मेरे नंबर नीचे दिए हुए हैं, कॉल लगाओ और एडमिशन बुक करो। हम आपको देंगे आपको भरोसा, हम आपसे, हम आपको देंगे अपना भरोसा और आप जीतेंगे आपका भरोसा और आपके सिक्योर रखेंगे आपके पैसे पूरे 4 दिन, जिसमें आप अपना पूरा काम कीजिए हमारे साथ। और 4 दिन में अगर आप अनसेटिस्फाई, आप अनसेटिस्फैक्शन आपको लगता है तो आप उस 4 दिन में आप पूरा पैसा अपने लेके जा सकते हैं और वो आपको, अ, हमें बताने की भी ज़रूरत नहीं है कि आप क्यों मांग रहे हैं, आप बस मांगिए और हम आपको दे देंगे। पर आप सच बताइए, जब आप मेरे साथ 1 घंटा भी गुजारेंगे तो आपको लगेगा कि आपने जीवन में क्या सबसे बड़ी गलती ये की है कि आप पहले क्यों नहीं आ गए एक साल पहले। सो चलिए ठीक है, कोई बात नहीं है। Thank you very much ये वीडियो देखने के लिए, और ऐसे ही कुछ नए नए सलूशन मैं आपके लिए लाता रहूँगा। Thank you very much.
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।